हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, अच्छे से होंगे। Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप पासपोर्ट बनवाने जा रहे हो या फिर पासपोर्ट बनवाने के लिए सोच रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो, भविष्य में पासपोर्ट बनवाओगे तो आप दो मिनट के लिए रुक जाइए, क्योंकि पासपोर्ट बनवाने में अक्सर कुछ लोग ऐसी गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से उन्हें बाद में पछताना पड़ता है। तो तीन ऐसी गलतियाँ दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो आपको पासपोर्ट बनवाते समय नहीं करनी है, नहीं तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा। तो चलिए जान लेते हैं तीन कौन-कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए पासपोर्ट बनवाते समय। पहली गलती दोस्तों जो आपको पासपोर्ट बनवाते समय नहीं करनी है वो ये है कि अगर आपकी क्वालिफिकेशन हाई स्कूल या इससे ज़्यादा है, यानी आप हाई स्कूल या इससे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, तो पासपोर्ट बनवाते समय ऐसी गलती ना करें कि आप अपनी हाई स्कूल सर्टिफिकेट को ना दिखाएं, अपने एजुकेशन को ना दिखाएं और ये दिखा दें कि आप हाई स्कूल पढ़े लिखे नहीं हैं। ऐसी गलती ना करें, क्योंकि अगर आप ऐसी गलती करते हैं तो आपका पासपोर्ट ईसीआर बन जाएगा, emigration चेक रिक्वायर्ड वाला। और जब आप एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, UAE, Jordan, Malaysia, Thailand ऐसे करके 18 कंट्री में जाएंगे तो उससे पहले आपको emigration क्लियरेंस भी लेना पड़ेगा। क्योंकि कई बार कुछ लोग ऐसी गलती करते हैं कि हाई स्कूल सर्टिफिकेट पर उनकी एज, उनकी उम्र कम होती है, 16 साल 17 साल ऐसे करके होती है, और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द वो बाहर चले जाएं, विदेश चले जाएं, कमाने चले जाएं। तो वो क्या करते हैं कि हाई स्कूल मार्कशीट सर्टिफिकेट वो नहीं शो करते हैं और आधार कार्ड में अपने डेट ऑफ बर्थ को संशोधन करा लेते हैं, उस पर एज बढ़ा लेते हैं और उनका पासपोर्ट बन जाता है। उसका नुकसान ये होता है कि पासपोर्ट तो ईसीआर बना, और दूसरा नुकसान ये होता है कि जब उनकी एज पच्चीस साल, छब्बीस साल, सत्ताईस साल होती है और जब वो अपने पासपोर्ट को देखते हैं तो उस पर तो उनकी एज तीस साल, बत्तीस साल हो जाती है। ये उसका नुकसान होता है। और दूसरा नुकसान, बाद में वो हाई स्कूल की मार्कशीट भी नहीं लगा सकते उस पासपोर्ट पर। इसके अलावा पासपोर्ट में डेट ऑफ बर्थ चेंज कराना टेढ़ी खीर है, लगभग लगभग असंभव होता है। तो इस तरह की गलती ना करें, आप दो तीन साल रुक कर जाएं, कोई इतनी जल्दबाजी नहीं होती है। आप दो साल तीन साल रुक जाएं, उसके बाद आप सफ़र करें तो बेहतर यही होगा कि आप हाई स्कूल की मार्कशीट सर्टिफिकेट लगाएं अगर आपकी क्वालिफिकेशन हाई स्कूल है तो, नहीं है तो कोई बात ही नहीं है। दूसरी गलती जो आपको नहीं करनी है वो ये है कि जब आप पासपोर्ट फॉर्म अप्लाई करो, आप खुद से अप्लाई कर रहे हो या फिर किसी साइबर कैफ़े वाले से अप्लाई करा रहे हो और आपकी क्वालिफिकेशन हाई स्कूल या इससे ज़्यादा हो, तो पासपोर्ट अप्लाई करते समय एक कॉलम आता है, are you eligible for non ECR category. यहाँ पर आपको एस करना है, यहाँ पर नो नहीं करना है। यहाँ पूछा जाएगा कि क्या आप नॉन ईसीआर कैटेगरी के लिए एलिजिबल हो, यानी ecnr passport के लिए एलिजिबल हो, तो आपको यहाँ यस कर देना है, नो नहीं करना है। अगर आपने गलती से नो कर दिया और पासपोर्ट अधिकारी ने भी पासपोर्ट ऑफिस में इस पर ध्यान नहीं दिया तो हाई स्कूल की मार्कशीट लगने के बावजूद आपका पासपोर्ट ईसीआर बनकर आ जाएगा। तो इसको आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आपको यस करना है। Are you eligible for non ECR category, इसको आपको यस करना है। तीसरी गलती दोस्तों जो आपको नहीं करनी है वो नाम को लेकर है। हालांकि इंडिया में इस पर बहुत सारे लोग गलती करते हैं, तो आज मैं आपको बता देता हूं कि नाम फिल करने का पासपोर्ट फॉर्म में सही तरीका क्या है, प्रॉपर तरीका क्या है, किस तरह से आप नाम फिल करेंगे जब पासपोर्ट फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों जब आप पासपोर्ट फॉर्म अप्लाई करते हैं तो नाम के लिए दो कॉलम आता है, एक गिवन नेम और दूसरा सर नेम। अब लोग गलती क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए किसी का डबल नेम है, मान लीजिए किसी का नाम नौशाद अहमद है, तो लोग गलती ये करते हैं कि गिवन नेम में ही नौशाद अहमद लिख देते हैं और सर नेम वाले कॉलम को ऐसे ही छोड़ देते हैं, खाली छोड़ देते हैं। ये सही तरीका नहीं है दोस्तों पासपोर्ट फॉर्म अप्लाई करने का, पासपोर्ट फॉर्म भरने का। अगर आपका डबल नाम है यानी दो नाम है, नौशाद अहमद है, तो आप गिवन नेम में नौशाद और सर नेम में अहमद कर दीजिए। इस तरह से आप सही तरीके से फॉर्म अप्लाई करेंगे। और मान लीजिए आपका तीन नाम है, नौशाद अहमद अंसारी है मान लीजिए, तो आप गिवन नेम में नौशाद अहमद कर दीजिए और सर नेम में अंसारी कर दीजिए। ये सही तरीका है फॉर्म फिल करने का। मान लीजिए किसी का नाम पूजा देवी है, तो उनको चाहिए कि वो गिवन नेम में पूजा और सर नेम में देवी कर दें। इसके अलावा मान लीजिए उनका तीन नाम है, पूजा देवी वर्मा है, तो वो क्या करें, गिवन नेम में पूजा देवी कर दें और सर नेम में वर्मा कर दें। ये है पासपोर्ट फॉर्म अप्लाई करने का सही तरीका। इस तरह से आप अप्लाई करेंगे तो आपका गिवन नेम सर नेम दोनों फिल हो जाएगा, दोनों प्रॉपर तरीके से आ जाएगा। पासपोर्ट पर दोस्तों सर नेम या लास्ट नेम का होना फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि किसी भी कंट्री का जब आप वीज़ा अप्लाई करते हो तो फर्स्ट नेम के साथ साथ लास्ट नेम या सर नेम ज़रूर मांगा जाता है। तो जब आपके पासपोर्ट पर आपका लास्ट नेम या सर नेम होगा तो आप आसानी से दे सकते हो, आपको वीज़ा मिलने में या वीज़ा अप्लाई करने में दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। बहरहाल दोस्तों ये कुछ सावधानियां हैं जिसे आप बरत सकते हैं, जिसकी वजह से आपका पासपोर्ट सही तरीके से बन जाएगा और पासपोर्ट में होने वाली गलतियों से आप बच जाएंगे। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी के लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। आप हमारे Facebook page Pardesi flight zero one को फॉलो कर लें। इसके अलावा Instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आपका कोई कमेंट है, कोई सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों के जवाब देने की। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Good bye.